नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे दुनिया के कुछ ऐसे रोचक और मनोरंजक तथ्यों के बारे में जो कि आपकी जानकारी को तो बढ़ाएंगे ही, साथ ही साथ आपको बहुत ज़्यादा शौक कर देंगे और इस बात को सोचने पे भी मजबूर कर देंगे कि इस दुनिया में कैसे कैसे लोग होते हैं। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। नंबर एक, दोस्तों आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि dubai दुनिया के अमीर शहरों में से एक माना जाता है और ऐसा कहा जाता है कि dubai में सोना भी बहुत ज़्यादा सस्ता है। दोस्तों dubai के अंदर ही दुनिया की सबसे लंबी सोने की चैन बनाई गई थी जिसकी लंबाई लगभग साढ़े पाँच किलोमीटर थी और इसका वजन लगभग दो सौ छप्पन किलोग्राम था। दोस्तों इस सोने की चैन को बाईस कैरेट सोने से तैयार किया गया था और इसे बनाने में लगभग पैंतालीस दिन लगे थे और लगभग सौ कारीगरों ने मिल करके इस चैन को बनाया था। दोस्तों दुनिया की सबसे लंबी सोने की चैन होने के कारण इसका नाम Guinness book of world record में भी दर्ज किया गया था। नंबर दो, दोस्तों कश्मीर को भारत के स्वर्ग के तौर पर भी जाना जाता है क्योंकि कश्मीर वास्तव में बहुत ज़्यादा सुंदर है और इसकी खूबसूरती को देखने के लिए भारत के साथ साथ दुनिया भर से लोग कश्मीर का रुख करते हैं। दोस्तों कश्मीर के अंदर एशिया का सबसे पहला तैरता हुआ सिनेमाघर यानी कि फ्लोटिंग थिएटर की स्थापना की गई थी, जिसे कश्मीर के निजी थिएटर ग्रुप और पर्यटन विभाग के द्वारा मिलकर के तैयार किया गया था। और इस थिएटर के अंदर जो सबसे पहली फिल्म चलाई गई थी वो थी शम्मी कपूर और शर्मिला टैगोर की कश्मीर की कली। नंबर तीन, दोस्तों किसी भी इंसान की किस्मत कब खुल जाए और वो कब करोड़पति हो जाए इस बात को कोई भी नहीं जानता। और ऐसा ही हुआ श्रीलंका के रतनपुरा में, जहां पर एक शख्स घर के आंगन में कुआं खुदवा रहा था। उस समय मजदूरों के हाथ में एक बेशकीमती नीलम का पत्थर लगा जिसका वजन लगभग पाँच सौ दस किलोग्राम था। ऐसा बताया जा रहा था कि अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में इसकी कीमत लगभग सात अरब रुपए थी। नंबर चार, दोस्तों आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि एक लड़का अगर लड़की को पसंद करता है तो वो लड़की के पास जाता है और उसे जा कर के I love you कह देता है और अपने प्यार का इजहार कर लेता है। और ज़्यादातर देशों में लड़कियां भी ऐसा ही करती हैं, लेकिन जापान दुनिया के दूसरे देशों से काफ़ी अलग और हट करके माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर अगर कोई लड़की किसी लड़के से प्यार करती है तो वो उस लड़के के पास जाती है और उससे उसके शर्ट का दूसरा बटन मांग लेती है। ऐसा कहा जाता है कि दूसरा बटन दिल के बहुत ही पास होता है और अगर लड़का उसे अपना दूसरा बटन दे देता है तो समझो वो भी लड़की से उतना ही प्यार करता है जितना कि लड़की उससे प्यार करती है। दोस्तों आप लोगों को ये रोचक fact जान करके कैसा लगा, प्लीज़ अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। नंबर पाँच, दोस्तों रूस में एक चोर जिसका नाम विक्टर जैंस्की था, वो चोरी के इरादे से एक हेयर सैलून में घुसा, लेकिन वहां पर उसे हेयर सैलून की मालकिन ने पकड़ लिया और ये मालकिन कराटे में एक्सपर्ट थी, जिस कारण से इस लड़के पर बहुत ज़्यादा भारी पड़ी और इसने लड़के की जम करके पिटाई की, जिसके बाद इसने तीन दिनों तक लड़के को रस्सी से बांध करके रखा।
ऐसा कहा जाता है कि इस दौरान इस महिला ने इस लड़के के साथ जम करके शारीरिक संबंध बनाए और इस लड़के का शारीरिक शोषण किया। कहीं ये लड़का कमज़ोर न पड़ जाए, इसके लिए इस लड़के को यौन शक्ति बढ़ाने वाली दवाइयों का भी सेवन कराया, जिससे ये इस लड़के के शरीर का अच्छी तरह से शारीरिक शोषण कर सके।